लेकिन मैडम की मौजूदगी उस दिन लगा कि एक मैसेज गया है कार्यकर्ताओं की सब ठीक है।
मैडम वसुंधरा जी हमारी नेता थी, नेता है, नेता रहेगी।
हम्म
और वसुंधरा जी को हमसे अलग नहीं है, वो कोई भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में ही काम कर रही है, लगातार काम कर रही है।
हम्म हम्म अब ऑल is well है सर पार्टी में, very well है।
हमारी अच्छी चर्चा, मैं all is very well,
और मोदी जी से मुलाकात वो
बहुत अच्छी मुलाकात। उन्हों, उन, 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 उन्होंने मुझे बधाई दी नए पद पर चयन पर।
हम्म
उन्होंने कहा कि अब तुम तुम्हारे दौड़ने का और ज्यादा वक्त आ गया। मोदी से बहुत अच्छी बात हुई।
तो ये कहा जा रहा है कि राजेंद्र राठौड़ भी अब सी एम जो दौड़ है उसमें शामिल हो गए हैं।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। ना मैं पहले था, ना मेरे जहन में इस प्रकार की कल्पना पहले कभी आई नहीं, आगे आ सकती।
गहलोत पायलट का झगड़ा एक हेल्प करेगा सर?
अब देखिए, जब कुनबा बिखरता है और कुनबा ही सेल्फ गोल करने लग जाता है तो उसका नुकसान तो उसी कुनबे को होगा जो अपने ही व्यक्ति को कभी निर्लज, कभी निकम्मा, कभी नकारा कहता है।
हम्म हम्म हम्म
इसका भुगतान तो करना ही पड़ेगा।
कितनी सीटें सर बी जे पी की राजस्थान में आज की तारीख में?
सूपड़ा साफ होगा।
एक सौ छप्पन कहते हैं अशोक गहलोत।
मैं कहता हूं आप आप समय बताएगा, मेरा रिकॉर्ड भी रख लेना।
हम्म
कांग्रेस को डबल फिगर में आने पर भी बड़ा जोर आएगा। मुख्यमंत्री जी अपनी खुद की सीट से जीत जाए, बड़ी बात।
क्या मुद्दे होंगे? मोदी मॉडल तो है, हिंदुत्व का एजेंडा जो कांग्रेस कहती है कि उस पर चुनाव लड़ेगी बी जे पी, इसके अलावा क्या बड़े मुद्दे रहने वाले हैं?
देखिए, राजस्थान में मुद्दे ही मुद्दे हैं।
हम्म
मुद्दे इस कुशासन ने दिए।
हम्म
पहली बार कानून व्यवस्था एक मुद्दा बन गया।
हम्म
दहशतगर्दी की जिंदगी में जीने के लिए आम आदमी मजबूर हो गया।
हम्म
किसान कर्जे की बात को इन्होंने कही और आज किसान की जमीनें नीलाम एक दो तीन करके हो गई।
हम्म नमस्कार, राजस्थान चौक के खास कार्यक्रम चौक पर चर्चा में आपका स्वागत। मैं हूं सुशांत पारीक और मेरे साथ मौजूद हैं राजस्थान भाजपा के कद्दावर नेता, ट्रबल शूटर और अभी नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ साहब। सर बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद।
आप पार्टी के ट्रबल शूटर रहे हैं, मंत्री रहे हैं, लेकिन ये अब पार्टी ने देर से सही लेकिन उपयोगिता समझी है फाइनली।
इसमें कोई देर नहीं हुई।
हम्म
पार्टी ने मुझसे पहले आदरणीय गुलाब जी कटारिया को यह दायित्व दे रखा था।
हम्म हम्म
उनसे यो, ज्यादा योग्यतम कोई व्यक्ति हो ही नहीं सकता।
हम्म
और जब वो महामहिम राज्यपाल के पद पर आसीन हुए, पद रिक्त हुआ, पार्टी ने देर सब बिना देर किए फैसला किया।
हम्म हम्म
मुझ जैसे छोटे कार्यकर्ताओं को ये मान सम्मान मिलना, इस मान मिलना ये बड़ी उपलब्धि है।
हम्म
पूरी शिद्दत के साथ कोशिश करूंगा पार्टी ने जो जिम्मेदारी दी है उस जिम्मेदारी को मैं निर्वहन करूं।
हम्म दस दिनों में सर संगठन का पूरा चेहरा बदल गया। सदन के भीतर भी दो, आप और सतीश पूनिया, दो नए चेहरे। तो क्या ये माना जाए कि पार्टी के भीतर जो गुटबाजी थी, आपसी खींचतान थी, वो अब ठीक हो गई है, जैसा कांग्रेस अक्सर कहती है कि हमसे ज्यादा गुटबाजी जो है बी जे पी में है?
भारतीय जनता पार्टी संगठन नीत पार्टी है।
हम्म
यहाँ ना मनभेद हो सकता ना मतभेद हो सकता।
हम्म
और इसलिए पहले भी कोई गुटबाजी नहीं थी।
हम्म
हमारे यहाँ अध्यक्ष का पद, अध्यक्ष एक पद नहीं, एक इंस्टीट्यूशन है और इस इंस्टीट्यूशन के नाते ही सतीश पुनिया जी जब अध्यक्ष बने तो उनके साथ हम बड़े मजबूती के साथ, ईमानदारी के साथ हम लोगों ने काम किया।
हम्म हम्म
और अब उनकी जगह पर सी पी जोशी आए हैं, नौजवान व्यक्ति है, तो उनके साथ भी उसी सम्मान के साथ काम करेंगे।
हम्म हम्म
और मैं समझता हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी का ही कमाल है कि बड़ा परिवर्तन भी बिना कोई चर्चा के हो जाता है।
हम्म हम्म
आप कह रहे हैं कि चेहरा बदल गया, मैं कहता हूं चेहरा नहीं, कार्यकर्ता तो वही है।
हम्म हम्म
एक और कार्यकर्ता को एक इस कसौटी पर परखने के लिए पार्टी ने एक बार और मौका दे दिया, सिर्फ इसको इतना ही मैं कह सकता हूं।
लेकिन ये भी कहा गया सर कि ब्राह्मण चेहरे को लाया गया, ठीक है ब्राह्मण वोट बैंक सधेगा, लेकिन सतीश जी हटे हैं तो थोड़ा किसान वर्ग जो है, जाट वर्ग नाराज होगा, ऐसी कुछ खबरें आई सर।
ये, ये सब कपोल कल्पित बातें हैं।
हम्म
जाति के आधार पर कभी पार्टियां नहीं चलती और विशेष तौर पर भारतीय जनता पार्टी तो बिल्कुल नहीं चलती।
हम्म
और सतीश जी और मैं और सी पी जी किसी समाज से हो सकते हैं, पर इससे पहले हम एक विचारधारा से हैं और विचारधारा के साथ जुड़ के जो कार्यकर्ता काम कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के बड़े परिवार में, वो सत्तासी लाख लोग हैं जो साधारण सदस्य बने हुए हैं राजस्थान में।
हम्म हम्म हम्म
इसलिए किस पद पर कौन सी जाति का कौन व्यक्ति आएगा उसका कोई उस भारतीय जनता पार्टी की राजनीति पर उसका असर नहीं पड़ता। जाति होना एक ईश्वर प्रदत्त बात है जिसको हम थोड़ी बदल सकते हैं, इसलिए जाति के आधार पर कोई फैसला नहीं।
लेकिन मैडम की मौजूदगी उस दिन लगा कि एक मैसेज गया है कार्यकर्ताओं की सब ठीक है।
ये मैडम वसुंधरा जी हमारी नेता थी, नेता है, नेता रहेगी।
हम्म
और वसुंधरा जी को हमसे अलग नहीं है, वो कोई भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में ही काम कर रही है, लगातार काम कर रही है।
हम्म हम्म हम्म
पारिवारिक परिस्थितियों के कारण बीच के कुछ दिनों में पुत्र पुत्र वधु की बीमारी के कारण, समधी जी के देहांत के कारण जितना उनको सक्रिय रहता में कुछ कमी जरूर आई थी, पर इसका मतलब ये नहीं कि वो कोई भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व से अलग है या भारतीय जनता पार्टी से उनका व्यक्तित्व अलग है।
हम्म हम्म
हमारी नेता है, पार्टी के लिए काम कर रही है, करती रहेगी।
हम्म
उन्होंने खुद ने मेरा नाम का अनुसमर्थन किया, तो ये सब बातें सिद्ध कर रही है कि पार्टी एकाकार है, समरस है और रहेगी।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, ये माना जाए कि जल्द ही पार्टी राजस्थान में उनको भी कोई भूमिका देने वाली है, कयास लगाए जाते।
वो तो पहले से ही भूमिका में है। राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, इससे बड़ी क्या भूमिका हो सकती है? राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद छोटा नहीं, और उस नाते उनको वो हमारा नेतृत्व कर रही है, इसमें कोई नई भूमिका की बात नहीं।
हम्म
फिर भी पार्टी का आलाकमान जो तय करेगा करेगा।
आप लंबे वक्त के बाद उनसे मिलने गए, अभी अभिवादन करने गए, एक तरीके से धन्यवाद भी दिया आपने, वो तस्वीरें भी बड़ी जो है वो चर्चा में रही।
नहीं, मैं गया था, मैं जाना कोई, जब कभी कभी मुझे कोई भी पद मिला, मैंने उनसे किसी न किसी रूप में उनको उनको धन्यवाद दिया।
हम्म हम्म
उपनेता के रूप में भी मेरे चर्चा हुई, पर वो टेलीफोन पर चर्चा हुई, उस दिन व्यस्तता थी। इस ना इस बार वो यहाँ विराजी थी तो मैंने उनके पास गया, तो हमारी अच्छी चर्चा।
अब ऑल is वेल है सर पार्टी में?
वह all is very well,
Very well है। और मोदी जी से मुलाकात वो
बहुत अच्छी मुलाकात। उन्हों, उन, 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 उन्होंने मुझे बधाई दी नए पद पर चयन पर। उन्होंने कहा कि अब तुम तुम्हारे दौड़ने का और ज्यादा वक्त आ गया। मोदी से बहुत अच्छी बात हुई।
तो ये कहा जा रहा है कि राजेंद्र राठौड़ भी अब सी एम जो दौड़ है उसमें शामिल हो गए हैं।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। ना मैं पहले था, ना मेरे जहन में इस प्रकार की कल्पना पहले कभी आई नहीं, आगे आ सकती।
हम्म हम्म
हमारे पास सबसे बड़ा चेहरा कमल के फूल के साथ नरेंद्र मोदी जी का है और निश्चित तौर पर जब इतना बड़ा विशाल व्यक्तित्व हो जिसको विश्व सबसे लोकप्रिय नेता माने, मॉर्निंग कंसल्ट फिर ठप्पा लगा दे कि दुनिया के सबसे ताकतवर और लोकप्रिय नेता, तो उसमें हमारे सबका जो कहना, मैं समझता हूँ इसमें कहीं ठहरती नहीं बात, हम उसी वही चेहरे को आगे करके हम आगे चुनाव।
हम्म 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 तो गहलोत मॉडल और मोदी मॉडल के बीच चुनाव होगा सर, ये माने?
गहलोत मॉडल एक ऐसा विकृत मॉडल है जो आभासी मॉडल है, इसलिए उनके बीच और मोदी जी के बीच में क्या चुनाव होगा।
हम्म हम्म
अभी तो मोदी जी के जो जो स्पेशल सलाहकार नीचे वाले वही लड़ लेंगे उनसे। मोदी जी की मोदी जी का व्यक्तित्व के सामने गहलोत जी का कहाँ।
लेकिन अशोक लेकिन अशोक गहलोत कहते हैं कि जनता में कोई नाराजगी नहीं है इस बार।
वो तिल देखिए, तिल का धार देखिए। पहले बार भी जब पिछली बार मुख्यमंत्री थे ऐसा ही वक्त आया था जब उन्होंने कहा था मैं मुख्यमंत्री नंबर एक हूं, और जब गए तो झाड़ू फेर कर गए, सिर्फ बाईस सीटें आई।
हम्म हम्म हम्म
और इस बार तो उनके मंत्री खुद ही कह रहे हैं एक फॉर्च्यूनर में हम जितने लोग आ जाएं तो बड़ी बात है। इसलिए अब सारी बातें
हम्म तो ये मानिए कि ओ पी एस जैसी योजनाएं या जो बजट है, राइट टू हेल्थ है, ये सब आपकी नजर में आपको लगता है कोई कारगर साबित नहीं होगा?
ये देखिए ओ ओपीएस भी बॉम्बरिंग करेगी, क्योंकि जी पी एफ का लाभ जो पहले मिलता था, जी पी एफ का लाभ अभी ये दे नहीं पा रहे।
हम्म
ये सारी बातें हैं जो
राइट टू हेल्थ सर, क्योंकि back बैक होना पड़ा है सरकार को।
right to health न न दंत ही न राइट टू हेल्थ का सारा सारी चीजें निजी चिकित्सालय उन परिधि से बाहर हो गए, अट्ठानवे परसेंट निजी चिकित्सालय कौन सा राइट दे रहे हैं?
हम्म हम्म हम्म
ये सब कपोल कल्पित और आभासी चीजें हैं जो, जो समय आने पर सामने आ जाएगी।
कांग्रेस में भी सर आपके बहुत मित्र हैं, हम जब बात करते हैं तो प्रताप सिंह जी आपकी तारीफ करते हैं, रघु शर्मा आपकी तारीफ करते हैं, धर्मेंद्र राठौड़ भी आपकी तारीफ करते हैं, तो ये संबंध किस तरह के हैं सर, बॉन्डिंग किस तरह की है?
देखिए, हमारा हमारा बचपन, हमारा छात्र जीवन, हमारा संघर्ष छात्र जीवन के समय में साथ साथ निकला, साथ साथ रहे।
हम्म हम्म
समय की रफ्तार ने अलग अलग विचारों को हमारे दिलो दिमाग में पैदा किया, हम अलग अलग दलों में चले गए, पर हमारे पारिवारिक ताल्लुकात अभी भी बड़े प्रगाढ़ है।
हम्म हम्म
इस नाते एक दूसरे की खुशियों में, एक दूसरे के व्यक्तित्व के बारे में जब चर्चा होती है तो हम सकारात्मक बात ही करते हैं।
चूरू से सर ये जो मॉडल है आपका लगातार चुनाव जीतने का, लोग अध्ययन करना चाहते हैं, स्टडी करना चाहते हैं कि क्या राज है कि चूरू से आने वाले प्रत्येक व्यक्ति के लिए दरवाजे खुले रहते हैं, और क्या फॉर्मूला है सर कि आप लगातार चुनाव जीते? हालांकि डोटासरा ने जरूर कहा इस बार कि आप सीट बदलना चाहते हैं।
देखिए, मैं चूरू की जनता को धन्यवाद देना चाहूँगा। मैंने जनता को परिवार माना, हर व्यक्ति को जो परिवार के व्यक्ति को अपनी बात कह सकता है, मना सकता है, डांट सकता है, वो अधिकार चूरू की जनता को दे रखा है।
हम्म हम्म हम्म
इसलिए उनकी डांट फटकार भी सुनता रहता हूँ, उन, उन, उनका प्यार भी मिलता रहता है। पर जब आखिरी समय आता है निर्णायक, तो उन वो उनको हर व्यक्ति को कहीं मैं उनका भाई नजर आता हूँ, कहीं चाचा नजर नजर आता हूँ, आजकल तो नौजवानों का ताऊ भी नजर आता हूँ, सब वोट कर जाते हैं।
हम्म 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 तो छात्र जीवन का जो अनुभव है सर वो भी काम आता है, लोगों से मिलने का जो एक
निश्चित तौर पर काम आता है। मिल, मिल, मिलना नहीं, समरसता का काम आता है। सहजता से आज व्यक्ति अपनी बात को कहे, सच्चाई से बात कहे, शिद्दत से अपने विकास की बात करे तो जनता साथ रहती
हम्म जनता के बीच सर जब आप आप निकलने वाले हैं, क्योंकि चुनावी मौसम शुरू हो गया है, बिसात बिछ गई है, क्या मुद्दे होंगे? मोदी मॉडल तो है, हिंदुत्व का एजेंडा जो कांग्रेस कहती है कि उस पर चुनाव लड़ेगी बीजेपी, इसके अलावा क्या बड़े मुद्दे रहने वाले हैं?
है। देखिए, राजस्थान में मुद्दे ही मुद्दे हैं।
हम्म
मुद्दे इस कुशासन ने दिए।
हम्म
पहली बार कानून व्यवस्था एक मुद्दा बन गया।
हम्म
दहशतगर्दी की जिंदगी में जीने के लिए आम आदमी मजबूर हो गया।
हम्म
किसान कर्जे की बात को इन्होंने कही और आज किसान की जमीनें नीलाम एक दो तीन करके हो गई, इसलिए वो उससे भी ठगा हुआ महसूस कर रहा है।
हम्म
बेरोजगारी की दर सबसे ज्यादा है, विकास ठहरा हुआ है, अंतर्द्वंद जारी है इनका।
हम्म
इसलिए कांग्रेस का ये सारा विकृत रूप ही इस कांग्रेस की विदाई का कारण बनेगा।
हम्म
मुद्दे मुद्दे ढूंढने की जरूरत नहीं, जहां जाते हैं उसी तहसील में, उसी जिले में मुद्दे ही मुद्दे नजर आते हैं।
मोदी मॉडल और हिंदुत्व का एजेंडा सर।
देखिए, हम सांप्रदायिक सद्भाव के मानने वाले लोग हैं।
हम्म
जो जब वोटों के फसल काटने के लिए तुष्टिकरण की ओर बढ़ेंगे तो निश्चित तौर पर उस समय दूसरे लोग जो सोचते हैं कि समरसता रहनी चाहिए, वो उन लोगों को बुरा लगता है और जो इस प्रकार का काम करते हैं उनको फिर उसका बुरा प्रतिफल भी मिलता है।
हम्म हम्म
मोदी जी ने इस देश के अंदर गरीब कल्याण के लिए जो काम किए वो अद्वितीय हैं।
हम्म हम्म
जन कल्याण के काम किए जो अद्वितीय हैं।
हम्म
भ्रष्टाचार मुक्त देश को कर दिया।
हम्म
मोदी जी का, का शासन का मॉडल हमारा गर्व है और हम उस गर्व को के साथ उन बातों को भी लेकर जाएंगे और कुशासन की जो मौजूदा सरकार है प्रदेश, इसके कुशासन की बात भी करेंगे।
हम्म गहलोत पायलट का झगड़ा एक हेल्प करेगा सर?
अब देखिए, जब कुनबा बिखरता है और कुनबा ही सेल्फ गोल करने लग जाता है तो उसका नुकसान तो उसी कुनबे को होगा जो अपने ही व्यक्ति को कभी निर्लज, कभी निकम्मा, कभी नकारा कहता है।
हम्म हम्म हम्म
इसका भुगतान तो करना ही पड़ेगा।
बड़ा नुकसान हुआ है सर कांग्रेस को इससे।
कांग्रेस को नुकसान तो पहले हो ही चुका, अब परम नुकसान की ओर कांग्रेस बढ़ गई है।
हनुमान बेनीवाल सर पहले बीजेपी के साथ थे, अभी आप जब गए ओम बिरला से मिलने तो वहां मौजूद थे, उस तस्वीर से कई आकलन किए गए, कल वो अरविंद केजरीवाल से मिले हैं, क्या कोई संभावना गुंजाइश लग रही है?
मान नहीं, उनकी वो उनकी एक अपना दल है, अपना एक विचार है, उनके बारे में टिप्पणी करने का मुझे अधिकार नहीं, पर आ, वो मुझे इज्जत देते हैं, मुझसे बड़े अदब से पेश आते हैं। मैं भी उनके कार्यक्रम में जाने वाला था, पर मैं कल भीलवाड़ा में लेट हो गया, वरना उनके बच्चे के बर्थडे पर मैं भी जाता।
कोई तीसरे मोर्चे की संभावना लगती है सर आप?
राजस्थान में कोई संभावना नहीं, राजस्थान में मतों का ध्रुवीकरण हो चुका है।
हम्म
राजस्थान में बीजेपी और कांग्रेस के बीच का मुकाबला
कितनी सीटें सर बीजेपी की राजस्थान में आज की तारीख में? आप एक सौ छप्पन कहते हैं अशोक गहलोत।
सुपड़ा साफ होगा। मैं कहता हूं आप आप समय बताएगा, मेरा रिकॉर्ड भी रख लेना।
हम्म
कांग्रेस को डबल फिगर में आने पर भी बड़ा जोर आएगा, मुख्यमंत्री जी अपनी खुद की सीट से जीत जाए, बड़ी बात होगी।
इक्कीस सीटें भी नहीं आ रही है क्या?
नहीं आ रही।
राजेंद्र राठौड़, आखिरी सवाल सर, राजेंद्र राठौड़ सियासत में खुद को कहां देखते हैं?
एक कार्यकर्ता जिसके पास एक अनुभव भी है, जो एक ऐसी विधानसभा से चुनकर आता है जहां बड़ी संख्या में माइनॉरिटी के वोट हैं, किसान के वोट हैं, मैं उसी नाते, कार्यकर्ता के नाते ही समझता हूं कि इस पार्टी ने मुझे जो काम दिया है और उसी नाते वही भूमिका मेरी रहेगी।
हम्म हम्म हम्म
तन मन और धन तीनों से लगकर सरकार को बनाने के लिए प्रण प्रण के लिए लड़ेंगे,
जीवन भर पार्टी की सेवा करना चाहते।
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर, निश्चित।
बातचीत के लिए बहुत शुक्रिया सर, thank you, thank you.
धन्यवाद।